हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है समीर खान और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel technical mind support. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme C25 के अंदर हम किस प्रकार से हमारे जो बटन्स हैं, यानी कि जो नेविगेशन बटन है आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, इनको हम कैसे हाइड कर सकते हैं। ठीक है गाइस, तो चलिए सबसे पहले हमको जाना होगा गाइस सेटिंग्स के अंदर। तो यहाँ पे हम सेटिंग्स के अंदर चलते हैं। उससे पहले गाइस आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। ठीक है गाइस, सेटिंग्स के अंदर हम यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कन्वीनियंस टूल्स का, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। कन्वीनियंस टूल्स पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे नेविगेशन बटन का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है नेविगेशन बटन पे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको नेविगेशन बटन के रिलेटेड सारी सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाती हैं। अब जैसे कि गाइस आप यहाँ पे देखोगे तो अगर आपका लेफ्ट हैंड और राइट हैंड वाला प्रॉब्लम है तो यहाँ से आप लेफ्ट हैंड की तरफ स्विच कर सकते हैं और यहाँ से आप वापस से राइट हैंड की तरफ स्विच कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो ऑटो हाइड वर्चुअल बटन्स पे क्लिक करेंगे तो आपके बटन्स जो हैं वो ऑटोमेटिक हाइड हो जाएंगे कुछ टाइम बाद। ओके गाइस, लेकिन हम ऑटोमेटिक हाइड नहीं करना चाहते, हम इनको मैनुअल हाइड करेंगे। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा swipe gesture from both side, इस पर आपको टैप करना है। जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे तो आपके सामने आपके बटन्स यहाँ से रिमूव हो चुके हैं। अब गाइस ये बटन यहाँ से रिमूव हो गए, लेकिन इनको हम कैसे यूज़ करेंगे चलिए आप देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, चलिए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। लेफ्ट स्वाइप बैक हो जाता है, ठीक है गाइस, और राइट स्वाइप भी बैक हो जाता है, यानी लेफ्ट राइट जो भी है वो बैक हो जाता है। ठीक है गाइस, आपको अगर होम स्क्रीन जाना है तो मिडिल से स्वाइप करना है, आप होम स्क्रीन पहुंच जाते हैं। रिसेंट टास्क के अंदर अगर आपको जाना है तो स्वाइप अप एंड रखना है, होल्ड, स्वाइप अप करना है और होल्ड रखना है, तो आप यहाँ पे रिसेंट टास्क के अंदर पहुंच जाते हैं। तो ये सेटिंग्स रहती हैं आपकी कुछ जो आपके नेविगेशन बटन में आपको हेल्प करती हैं। तो गाइस I hope कि आपको ये वाली सेटिंग्स कंप्लीट समझ आई होंगी और आप अपने फ़ोन के अंदर आपके जो बटन्स हैं उनको आप हाइड कर पाए होंगे। तो गाइस मुझे उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.